तो आपके लिए यहां पर 10 एंटनम्स है जो मतलब तो आपको राइट करने है और तो आपको आपको समझांगे आपशे если उसके बाद slow slow का आप अंटर्णम्स है fast F.A.S.T. fast थर्ड है L.O.N.G. long long का इंटर्णम्स क्या हो जाएकर short S.H.O.R.T. short fourth है H.I.G.H. high high का इंटर्णम्स क्या हो जाएकर low L.O.W. low fifth है under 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 का इंटर्णम्स हो जाएकर over O.V.E.R. over sixth है poor P.O.R. poor poor का इंटर्णम्स हो जाएकर rich R.I.C.H. rich seventh है stop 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 का इंटर्णम्स क्या हो जाएकर go G.O. go eighth है H.O.T. hot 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 का इंटर्णम्स क्या हो जाएकर cold C.O.L.D. cold ninth है wrong W.R.O.N.G. wrong wrong का इंटर्णम्स क्या हो जाएकर right R.I.G.H.T. right ten है black B.L.A.C.K. black black का इंटर्णम्स हो जाएकर white W.H.I.T.E. white ओके तो एक बर और पढ़ते हैं इंटर्णम्स ओके first है happy sad second slow fast third long short fourth high low fifth under over six poor rich seventh stop go eight hot cold nine wrong right ten black white तो स्टुरेंट्स आपको समझ में आ गए एंटर्णम्स एंटर्णम्स ही होते हैं opposite words opposite words ही होते हैं एंटर्णम्स ओके तो आपको यह write करना है अपनी English grammar की notebook में और उसके बाद इसे learn करना है ओके थैंक्यू स्टुरेंट्स अभल Ş, उखिये होते हैं और श्यूल